इस वत के सबसे बड़ी और बिग ब्रेकी निउस निकल करा रही ही कि आपरेशन P.O.K को लेकर के पाकिस्तान में फिर एक बार गहमा गहमी शुरू हो चुकी है जी हाँ बता दें कि पाकिस्तान में बात शिर चुकी है कि भारत बहुत ही जल्द आपरेशन P.O.K आपरेशन तिरंगा या फिर ऐसे ही किसी नाम से P.O.K को हथिया लेगा आर्मी अब P.O.K से इतनी दूर नहीं है कि P.O.K को हथियाने में समय लगे दरसल पाकिस्तान की ही एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक या खवर निकल कर आ रही है कि जिस तरह पाकिस्तान में और शिर्ता बनी हुई है पैसे की कमी और परमाड़ बम बेचने की बात चल रही है ऐसे में यदि देखा जाये तो भारत कभी भी ऑपरेशन P.O.K चला सकता है जिस से पूरे के पूरे P.O.K को हथिया आए जा सकता है यही नहीं बताया जा रहा है कि P.O.K भारत का सरताज होने के साथ साथ अब पाकिस्तान की सिडद भी बन चुका है दरसल पाकिस्तान P.O.K को संभाल नहीं पा रहा इसलिए वहाँ के लोग बिद्रोह भी कर रहे हैं वहां के लोग खुद ही भारत में समाहित होना चाहते हैं। ऐसे में पाकिस्तान में यह कायास लगाया जा रहा है कि कभी भी प्योके को भारत हतिया सकता है। वैसे भारत में भी कुछ लोगों का कहना है कि यह गोल्डन समय है जब प्योके को हम ले सकते हैं। इस पर आपका क्या विचार है आप क्या सोचते हैं कि क्या ये सही समय है या नहीं अपना राय हमें कमिंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को सच्चे देश भक्त होने के कारण जरूर सेयर करें